हर हर महादेव किसान भाइयों, मैं लवकुश पाल आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel L.k Pal kheti bari में। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम मटर की खेती के बारे में चर्चा करेंगे। मटर की बुआई का समय चालू हो गया है। किसान भाइयों, मटर की खेती कम समय और कम लागत में काफ़ी ज़्यादा मुनाफा की खेती होती है। मटर की मांग सर्दियों में खूब रहती है और इसका बाज़ार में रेट भी तगड़ा रहता है। मटर का उपयोग खाने और सब्ज़ी बनाने में किया जाता है और तो और पकने के बाद भी इसकी खपत ज़्यादा रहती है। किसान भाइयों, जो इसके अवशेष डंठल होते हैं उसका भी भूसा जो होता है वो बकरी पालक खरीद लेते हैं। तो कुल मिलाकर काफ़ी फ़ायदे की खेती होती है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मटर की खेती की ए टू जेड जानकारी जानते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं मटर की खेती के लिए उपयुक्त मिट्टी की। तो इसके लिए हल्की दोमट मिट्टी की आवश्यकता होती है, लेकिन इसकी खेती आप लाल मिट्टी में भी कर सकते हैं। अब इसके बुआई के उपयुक्त समय की बात करें तो वह है अक्टूबर महीना, लेकिन यदि किसान भाई आप और बहुत सारे किसान सितंबर में भी इसकी बुआई कर देते हैं, जिनका खेत खाली रहता है, जिससे कि मंडी में पहले मटर पहुंचे, क्योंकि उस समय रेट भी बहुत बढ़िया मिलता है। लेकिन आप अक्टूबर माह और नवंबर के शुरू में इसकी खेती कर सकते हैं, मतलब पंद्रह अक्टूबर से लेकर के पंद्रह नवंबर तक खेती के समय जो है इसका उपयुक्त समय माना गया है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं खेत की तैयारी की, जो कि सबसे महत्वपूर्ण है। सबसे पहले खेत की जुताई कर अच्छे से कर लें, फिर उसमें गोबर की खाद डाल दें और यदि आप खाद डालना चाहते हैं तो एन पी के बारह बत्तीस सोलह डालकर अच्छे से जुताई करके खेत को तैयार कर लें और फिर सीड ड्रिल की सहायता से मटर की बुआई कर दें। ये काफ़ी अच्छा तरीका है। किसान भाइयों, बीज दर की बात करें तो अस्सी के जी प्रति हेक्टेयर के हिसाब से बुआई करें। किसान भाइयों, अब सिंचाई की बात कर, करें तो मटर की खेती में दो बार सिंचाई की आवश्यकता होती है। पहली सिंचाई किसान भाइयों बुआई के बाद जब पौधे में फूल लगने लगता है तब, ताकि फूल अच्छे से लगे, और दूसरा पानी दाना भराव के टाइम पर जब मटर में दाने भर लग, बनने लगते हैं उस समय ज़रूरत पड़ती है। किसान भाइयों, मटर की पहली तोड़ाई लगभग पचपन से साठ दिनों में हो जाती है। किसान भाइयों, वैसे तो मटर की खेती में कोई खास रोग का प्रकोप नहीं होता है, हाँ इल्लियों की समस्या हो सकती है। इसके लिए आप किसी भी कीटनाशक का प्रयोग कर सकते हैं। अब कुछ उन्नतशील किस्मों के बारे में जानते हैं, जैसे साइन ब्रांड, जी टेन, मालवा, आरकेल, पंत उपहार, Sapna, K F P D twenty four, Swati, Ambika, D D R twenty three, Pusa Prabhav आदि। ये उन्नतशील किस्में हैं। आप अपने क्षेत्र के हिसाब से किसी भी उन्नतशील किस्म का उपयोग करके मटर की खेती कर सकते हैं। किसान भाइयों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं और आप सुझाव भी दे सकते हैं।
इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए हर हर महादेव।